जब भी हम घर में चीज़ बॉल्स बनाते हैं तो क्या होता है कि परफेक्ट तरीके से चीज़ जो है अंदर से या तो पकता नहीं है, कच्चा रह जाता है, लगता है कि हम कच्चा चीज़ ही खा रहे खा रहे हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बिल्कुल परफेक्ट तरीके से कैफ़े स्टाइल चीज़ बॉल की रेसिपी। तो फिर चलिए देखते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये बॉयल किया हुआ आलू लेंगे और उसे अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। ग्रेट करने से एक भी गुठली नहीं रहेंगी। और इसमें अब हम क्या करेंगे, चिली फ्लेक्स डालेंगे। एक चम्मच हम चिली फ्लेक्स डालेंगे और इसमें हम आटा डालेंगे, चावल का आटा, राइस फ्लोर डालेंगे। तो चावल का आटा हम डालेंगे और अपने आप जितना क्वांटिटी में आलू लीजिएगा, आलू इस पे डिपेंड करता है कि आटा आप इसमें कितना इसमें डालें। जो आपका आलू जो आप तो उबालते हैं तो वो गीला ज़्यादा नहीं रहता हो, अगर ज़्यादा गीला रहेगा तो फिर ज़्यादा आटा लगेगा। तो इसलिए आप जब भी आलू बॉयल करें तो उसको थोड़ा देर के लिए फ्रिज में रख दें। तो मैंने आटा अच्छे तरीके से मिला लिया। अब इसका हम बॉल्स तैयार कर लेते हैं। हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और तेल लगा करके इसे अच्छे से हम गोल कर लेंगे। और बॉल्स को थोड़ा बड़ा ही रखेंगे क्योंकि इसके अंदर चीज़ डालना है तो ये थोड़ा बड़ा रहेगा तो इसका शेप बहुत ही अच्छा आएगा और चीज़ भी अंदर अच्छे से बंद हो जाएगा। तो इस तरीके से सारे बॉल्स हम बना लेंगे नींबू के साइज़ के। और अभी क्या करेंगे, इसको बीच से थोड़ा सा चपटा कर देंगे और इस तरीके से हम कर देंगे। और इसमें हम चीज़ के स्लाइस को तोड़ के हम डाल देंगे, उसे गोल कर लेंगे और डाल देंगे। इसे यकीन मानिए दोस्तों, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। अब आटा जब हम लगाते हैं ना तो उसमें हम आटा लगाते समय थोड़ा सा ऑर्गेनो भी डाल देंगे, नमक डालेंगे, सारी चीज़ डाल के आप आटा अच्छे से लगा लीजिए तो आटा का टेस्ट ही बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को लो फ्लेम पर रखेंगे और लो फ्लेम पर सारे बॉल्स हम डालेंगे और इस तरीके से ऊपर से हम इसमें डालते रहेंगे और फ्लेम को लो कर देंगे। जब भी आप ये इस तरीके का नाश्ता बनाइए तो आप गैस के फ्लेम को लो कर दीजिए तो चीज़ अंदर से बहुत ही अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाएगा। तो फिर आपको कच्चापन का टेस्ट नहीं आता है। जो आप कैफ़े में खाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही बॉल्स बन के तैयार होगा। अगर आप अच्छे से देखेंगे और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये सारे चीज़ बॉल्स बनके तैयार है, बहुत ही गर्म है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से चीज़ अंदर से निकल रहा है।
जो बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको। आपको बिलीव ही नहीं होगा कि आपने घर में बनाया है। तो एक बार आप ट्राई करके ज़रूर देखना, ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो फिर अब मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ, जो किस तरह, किस तरीके से चीज़ इतने अच्छे से मेल्ट हुआ है। आप देख सकते हैं कि ये हल्का सा दबाने से बाहर आ रहा है ये तो बहुत ही अच्छे तरीके से मेल्ट हो गया हो गया है। तो इसका टेस्ट जो है सो एकदम अमेजिंग है, बहुत ही अच्छा है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा और बहुत ही टेस्ट लगेगा आपको और सभी आपके बहुत ही तारीफ़ करेंगे। इस तरीके से आप बना करके देखिए। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, उम्मीद है कि बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करिएगा। मुझे बहुत ही खुशी होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। आप मेरे चैनल पर देखेंगे कि मेरी जो भी रेसिपी होती है बहुत ही इजी होती है, जो आप सिंपल तरीके से बना लेंगे और टेस्ट आएगा बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही अच्छा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब।